हेलो एवरीवन, welcome back. कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम यूपी पॉलिटेक्निक काउंसलिंग से रिलेटेड बड़े ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। Dear students, UP polytechnic counselling से रिलेटेड एक बड़ी ही बैड न्यूज़ निकल करके आ रही है, उसको अब आप लोग डिसाइड करेंगे। वैसे मेरे हिसाब से तो बहुत अच्छी न्यूज़ नहीं है, तो हम बैड न्यूज़ कह के ही उसे बुलाएंगे, बट जो कुछ भी संस्थान ने बोला है, जो कुछ भी करने के लिए बोलेगा उस तरीके से हमें करना ही पड़ेगा। तो डियर स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम उसी लेटेस्ट न्यूज़ के बारे में डिस्कस करने वाले हैं जो यूपी पॉलिटेक्निक काउंसलिंग के लिए 17 सितंबर को पब्लिश हुई थी। डियर स्टूडेंट्स, मैंने आप लोगों से बोला था कि रेगुलर शाम को पाँच बजे आपको कुछ न कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में डिस्कस करके हम देंगे, और रेगुलर हम कर भी रहे थे। प्रीवियस दो दिन से हमने आपको कोई वीडियो नहीं प्रोवाइड कराया, लेकिन अभी इस वीडियो में जो डिस्कस करने वाले हैं वो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बाकी हम वन बाई वन करके जितने भी डाउट्स आपके माइंड में होंगे वो सारी की सारी बातें जरूर ज़रूर क्लियर कर लेंगे। आपके माइंड में काउंसलिंग तक, आपके एडमिशन तक कोई भी डाउट नहीं रह जाएगा। डियर स्टूडेंट्स, न्यूज़ क्या है उसके बारे में हम आपके साथ डिस्कस करें। उसके पहले आपको हम बताएं कि डियर स्टूडेंट्स, जब आपके यूपी पॉलिटेक्निक का रिजल्ट आ जाता है, जब रिजल्ट बच्चों आ जाता है उसके बाद जैसे मान लीजिए आपका रिजल्ट डिक्लेयर हो गया, तो रिजल्ट में आपकी रैंक डिसाइड होती है कि आपकी रैंक कितनी है, ठीक है। उस रैंक के बेसिस पे काउंसलिंग होती है। काउंसलिंग का मतलब ये होता है कि कुल मिलाकर के लिए काउंसलिंग एक प्रोसेस होती है, इसमें डॉक्यूमेंट का वेरिफिकेशन होता है, कॉलेज को लॉक किया जाता है, काउंसलिंग का कुछ चार्ज भी लगता है, ठीक है। काउंसलिंग कितने स्टेप में कंप्लीट होती है, काउंसलिंग की क्या-क्या प्रोसेस है, अगर आप लोग चाहेंगे तो उसके वीडियो, उसके बेसिस पे हम एक वीडियो आपको प्रोवाइड करा देंगे। काउंसलिंग की कंप्लीट प्रोसेस आपको समझ में आ जाएगी। देखो डियर स्टूडेंट, जो काउंसलिंग पहले होती थी, जैसे 2019 तक जो काउंसलिंग होती थी उसमें अप्रॉक्सीमेटली हम बोलें लगभग लगभग उस समय थ्री थाउजेंड रुपीज़ लगते थे, थ्री थाउजेंड, ठीक है, रुपीज़ थ्री थाउजेंड उस समय लिए जाते थे। कैसे लिया जाता था वो अलग की बात है। कुल मिलाकर के 2019 तक, बात को समझिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, पूरी की पूरी समझ लीजिएगा, क्योंकि ये एक बैड न्यूज़ भी हो सकती है आपके लिए। अगर आप खुद को उस तरीके से प्रिपेयर करके नहीं रखेंगे तो शायद आपको काउंसलिंग की टाइम प्रॉब्लम हो सकती है। प्रोसेस को समझिए डियर स्टूडेंट्स। पहले हमने बोला कि 2019 तक लगभग तीन हज़ार रुपये काउंसलिंग के टाइम लगता था, जिसमें से लगभग ढाई सौ रुपये means two fifty rupees counselling charge हो जाता था। बाकी जो भी पैसा बचता था वो जो आपको कॉलेज अलॉट होता था बच्चों, उस कॉलेज को भेज दिया जाता था, जो कि बाद में आपके फीस से माइनस हो जाता था। जैसे मान लीजिए कि मोटी मोटा मान लो कि तीन सौ, तीन हज़ार रुपये जमा हुआ तो ढाई सौ रुपये वहाँ से आपका काउंसलिंग चार्ज कट गया, बाकी जो बचा आपके पास, ठीक है, सत्ताईस सौ पचास रुपया जो बचा आपके पास, ये जाकर के आपके फीस में से वहाँ माइनस हो जाता था, मतलब वो पैसा आपका वेस्ट नहीं होता था। साथ ही साथ काउंसलिंग में जो पैसा लगता है काउंसलिंग चार्ज को छोड़ करके अगर आपको कॉलेज अलॉट नहीं हुआ या कॉलेज अलॉट हुआ था आपने एडमिशन नहीं लिया, इन एनी केस वो पैसा आपके अकाउंट में वहाँ पर फिर से वापस आ जाता है, उसके लिए कोई टेंशन नहीं है। हाँ, लेकिन ये ढाई सौ रुपये जो काउंसलिंग चार्ज है ये वापस नहीं आता, ये चार्ज आपका वहाँ पर जमा हो जाता था। ऐसी पुरानी प्रोसेस थी 2019 तक। अब अब की बार क्या न्यूज़ आई है, क्या अपडेट आया है, उसके बारे में आप लोग समझिए। डियर स्टूडेंट्स, एस के बैस जो सचिव हैं, ठीक है, एस के वैस जो सचिव हैं, उन्होंने अनाउंस किया 17/9/2020 को। उन्होंने बोला कि अब की बार जो जीरो फी वाली प्रोसेस थी वो अलाउ नहीं की जाएगी स्टूडेंट्स को। इसका मतलब क्या है डियर स्टूडेंट्स? इसका मतलब ये है कि अभी तक ये जो तीन हज़ार रुपये दे करके काउंसलिंग हो जाती थी, अब की बार केवल और केवल तीन हज़ार रुपये दे करके काउंसलिंग नहीं होगी। उन्होंने बोला कि इस वर्ष किसी भी स्टूडेंट्स को अगर एडमिशन लेना है तो काउंसलिंग के टाइम ही उसको कंप्लीट फीस जमा करनी होगी। अब आप कहोगे सर कैसे हमको पता लगेगा किस कॉलेज में हमारा एडमिशन होगा और वहाँ की फ़ीस क्या लगेगी? डियर स्टूडेंट्स, वो अपनी रैंक के बेसिस पे आप डिसाइड कर पाएंगे, आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि आपका एडमिशन जो है वो प्राइवेट कॉलेज में है या गवर्नमेंट में है या एडेड है। या मान लीजिए कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज ही चाहिए तो आप जब वहाँ पे चॉइस फिलिंग का ऑप्शन आएगा तो केवल गवर्नमेंट कॉलेज ही फिल करेंगे। जब आप केवल गवर्नमेंट कॉलेज फिल करेंगे तो आपको गवर्नमेंट कॉलेज की जो पूरी फ़ी होगी, मतलब तीन हज़ार नहीं, मतलब तीन हज़ार तो पहले लगती थी, अभी आपको पूरी की पूरी कंप्लीट फ़ी पेमेंट करनी होगी। पेमेंट करने के बाद ही आगे की प्रोसेस होगी। अगर आपको कॉलेज मिल जाता है जो आपने किया है तो वो फीस उस कॉलेज को ट्रांसफ़र हो जाएगी। पहले से ही आपको जाकर के अपना डॉक्यूमेंट वगैरह जमा करना होगा, आपका एडमिशन हो जाएगा। इन केस मान लीजिए कि आप जो जो कॉलेज सेलेक्ट किए, सपोज करिए आपकी रैंक कुछ भी आई, आपने top five government college select कर लिए, ठीक है। पहले चीज ये तो क्लियर हो गया होगा बच्चों, ये टॉपिक जो अभी हमने आपके साथ डिस्कस किया कि पहले काउंसलिंग में केवल और केवल थ्री थाउजेंड रुपीज़ लगते थे, जिसमें से ढाई सौ रुपये काउंसलिंग चार्ज थी, बाकी जो पैसा बचता था जिस कॉलेज में आपका एडमिशन होता था वहां पर उसको ट्रांसफ़र कर दिया जाता था, ठीक है। अब की बार का रूल ये लग रहा है कि अब की बार काउंसलिंग के टाइम ही आपको पूरा का पूरा पैसा क्या होगा जमा करना पड़ेगा, ऐसा उन्होंने अनाउंस किया। अगर आगे चल के कोई चेंज नहीं हो जाएगा तो। वैसे जो किया है शायद वैसा ही, क्योंकि कई सारे बच्चे उसमें क्या होता है गवर्नमेंट कॉलेज ले लेते हैं, काउंसलिंग करा लेते हैं, बाद में बड़ी सारी प्रॉब्लम होती है जब वो एडमिशन नहीं कराते हैं। तो यह ये जानना चाह रही है संस्था कि क्या वास्तव में आप एडमिशन लेना चाहते हैं। अगर कोई भी स्टूडेंट वास्तव में एडमिशन लेना चाह रहा होगा, उसको ज़रूरत होगी इंजीनियरिंग करने का, तो जाहिर सी बात है वो अपना पेमेंट कर देगा, नहीं तो नहीं करेगा। कई सारे बच्चे ऐसे होते हैं ना, काउंसलिंग करा लेते हैं, फिर उनको कॉलेज अलॉट हो जाता है तो जाते नहीं, तो बाकी सारे बच्चों के लिए प्रॉब्लम होती है। तो एक प्रकार से पैसे की व्यवस्था आपको पहले से करनी पड़ेगी, आपके लिए बैड न्यूज़ हो सकती है, लेकिन गुड न्यूज़ ये भी हो सकती है कि अब थोड़ा सा और कंपटीशन कम हो जाएगा, क्योंकि जो फालतू के लोग हैं कहते हैं काउंसलिंग करा लेंगे, मुझे यही कॉलेज मिलेगा तभी करेंगे, नहीं तो नहीं करेंगे, तो फालतू में सीट जो है वहाँ पे फंसा लेते हैं, उनको सीट अलॉट हो जाती है और बाद में एडमिशन नहीं कराते हैं तो फिर किसी न किसी बच्चे का वहाँ पर लॉस हो जाता है। तो एक प्रकार से ये गुड न्यूज़ भी आपके लिए हो सकती है, ठीक है। अब आगे की प्रोसेस, आपके माइंड में ये डाउट आ सकता है कि सपोज कर लीजिए बच्चों कि आप कहोगे सर मान लीजिए ट्वेंटी थाउजेंड फ़ी मुझे बताया गया एडेड कॉलेज का और हमने ट्वेंटी थाउजेंड फ़ी वहाँ पर पेमेंट कर दिया, और सपोज करिए कि आपने फाइव कॉलेज वहाँ पर जो सिलेक्ट किए थे उन फाइव कॉलेज में से आपको कॉलेज नहीं मिला, तो आप नहीं वहाँ पढ़ना चाहेंगे तो आपको पैसा तो आपका कहाँ जाएगा, कैसे होगा, ये भी माइंड में आपके डाउट आ रहा होगा। तो डियर स्टूडेंट्स देखिए, यहाँ पर आपको काउंसलिंग कराते समय बहुत ही ध्यान से काउंसलिंग करवानी पड़ेगी। कैसे सर? जो जो कॉलेज में आप एडमिशन कराना चाह रहे होगे आपको पहले सेलेक्ट करना है कि कौन कौन से कॉलेज में हम एडमिशन लेंगे। ऐसा नहीं, पहले क्या होता था बच्चे कोई भी कॉलेज भर दिए, उसमें से कोई भी मिल गया, उनको अपना सही नहीं लगा तो नहीं किए। लेकिन अब की बार अगर कॉलेज अलॉट हो जाएगा तो आपको एडमिशन लेना पड़ सकता है, आपके लिए समस्या, क्योंकि आपका पैसा फंस जाएगा वहाँ पर। तो करना क्या है, हमने अभी कुछ दिन पहले एक वीडियो आपको प्रोवाइड कराया था जिसमें हमने कॉलेज की लिस्ट दी थी और हमने कहा था कि जो आपके आसपास के कॉलेज हैं, जो आस पास के कॉलेज हैं उनकी लिस्ट देख लीजिए, उसमें से किस किस कॉलेज से आप पढ़ सकते हैं, कौन सा आपके लायक है, ऐसा आप वहां ढूंढ करके अपना लिस्ट बना रही है। और जब आप कॉलेज लॉक की प्रोसेस आएगी काउंसलिंग के टाइम में तो वही वही कॉलेज आप लोग वहां पर लॉक करिएगा। अगर आप लोगों ने इस वीडियो को नहीं देखा, डिस्क्रिप्शन में लिंक रहेगा, जरूर देख लो, पता नहीं क्या कर रहे हो आप लोग, एक ही वीडियो आपको देखना, नहीं तो बाद में आप फंस जाओगे। काउंसलिंग की कंप्लीट प्रोसेस के लिए हम रेगुलर आपको फाइव पी एम पर वीडियो प्रोवाइड कराने का वादा किए हैं, वो हम आपको कर रहे हैं और वो सारी की सारी चीज़ें बता रहे हैं जिससे आपको कोई समस्या ना हो। जो लेटेस्ट अपडेट था वो हमने आपके साथ डिस्कस कर लिया। तो करना क्या है, आपको कॉलेज फिलिंग की जब चॉइस आएगी डियर स्टूडेंट, तो उसमें आपको केवल उन्हीं उन्हीं कॉलेज को फिल करना होगा जिसमें आपको हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है कि अगर हमें यही कॉलेज मिलेगा तभी हम एडमिशन लेंगे, नहीं तो नहीं लेंगे। बाकी फालतू के कॉलेज नहीं भरना है आपको। पांच कॉलेज अपने हिसाब से, अपनी रैंक के हिसाब से मैं आपको बताऊंगा कि आपकी रैंक इतनी है तो आपको एडेड कॉलेज मिल सकता है या आपको गवर्नमेंट मिल सकता है या आपको प्राइवेट कॉलेज मिल सकता है। वो सारी चीज़ें हम आपकी रैंक के बेसिस पे डिस्कस करेंगे। कई सारे बच्चे भी कमेंट्स में जाकर के पूछ रहे हैं सर मेरा 200 मार्क्स आने वाला है, क्या मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाएगा? मैं एक लाइन में बोल चुका हूँ, मार्क्स डिसाइड नहीं करेगा कि आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा या नहीं मिलेगा। मतलब कभी-कभी ऐसा होता है कि 200 नंबर पे अच्छी रैंक आ जाती है, कभी-कभी ऐसा हो सकता है 200 नंबर पे बच्चों खराब रैंक आ जाए। तो रैंक डिसाइड करेगी आपका एडमिशन किस कॉलेज में होगा, नंबर के बेसिस पे डिसाइड नहीं कर सकते, क्योंकि हर साल नंबर का क्राइटेरिया आगे पीछे हो जाता है। वो डिपेंड करता है कि आपके जो पार्टिसिपेंट्स हैं, आपके साथ जो बच्चे पार्टिसिपेट किए हैं, जो आपके कंपटीटर्स हैं, वो किस तरीके से परफॉर्म किए हैं। तो अभी नंबर को देख करके मेरे पास कमेंट मत करिए कि सर नंबर देख करके बता दीजिए मुझे कॉलेज मिलेगा या नहीं मिलेगा। हंड्रेड परसेंट श्योरिटी कोई नहीं बता सकता है। हाँ, जब आपकी रैंक आ जाएगी तो रैंक के बेसिस पे हम आपको ज़रूर ज़रूर बता सकते हैं कि आपको कॉलेज कौन सा मिलेगा। उसी के बेसिस पे जब आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलने का चांस हो तो आप गवर्नमेंट गवर्नमेंट कॉलेज को लॉक करिएगा। जब आपको एडेड कॉलेज मिलने का चांस हो, मतलब जिस तरह का कॉलेज मिलने का चांस होगा मैं आपको बताऊँगा, उसी तरह का कॉलेज आप लोग लॉक करेंगे। और मान लीजिए कि आपको चाहिए गवर्नमेंट कॉलेज ही, तो फिर समस्या है, अगर मान लीजिए उस लायक रैंक नहीं होगी तो आपको काउंसलिंग नहीं करानी चाहिए, क्योंकि अभी क्या था कि ढाई सौ रुपये लगता था, अभी क्या होगा इस समय ट्वेंटी ट्वेंटी में जब आप काउंसलिंग कराएंगे तो पूरा पैसा आपको देना पड़ेगा, इसलिए काफ़ी सोच समझ के अच्छी काउंसलिंग आपको करानी है। तो बातें यह हैं बच्चों कि आप जब वहाँ पर कॉलेज को लॉक करेंगे तो आपको जहाँ से करना है जिन जिन कॉलेज को उन्हीं को आप सेलेक्ट करिएगा। उसमें से कोई कॉलेज अगर आपको मिल जाएगा तो आपकी फ़ीस उस कॉलेज में ट्रांसफ़र हो जाएगी। अगर उन कॉलेज में से आपको कोई भी कॉलेज किसी में सीट नहीं बची होगी, आपको सीट नहीं मिलेगी, तो आपने पहले से डिसाइड किया था कि इन पाँच या इन चार या इन दस कॉलेज में से हमें कोई कॉलेज मिलेगा तभी हम पॉलिटेक्निक करेंगे, नहीं तो नहीं करेंगे। तो उनमें अगर आपको कोई कॉलेज नहीं मिल रहा है तो सिंपल सी आपकी फ़ीस वापस हो जाएगी, केवल जो काउंसलिंग चार्ज होगा ढाई सौ तीन सौ रुपये वही आपका कटेगा, बाकी सारा पैसा वापस हो जाएगा। तो आशा करते हैं कि इस वीडियो में जो अपडेट हमने आपको दिया है, जो लेटेस्ट अपडेट हमने आपको दिया है, ये आपको कंप्लीट तरीके से समझ में आ गया होगा और आप लोग अपनी व्यवस्था करना स्टार्ट कर देंगे। आपके माइंड में अभी कई सारे डाउट्स आ रहे होंगे कि सर गवर्नमेंट कॉलेज की फ़ीस कितनी है, प्राइवेट कॉलेज की फ़ीस कितनी है, एडेड कॉलेज की फ़ीस कितनी है। नेक्स्ट वीडियो हम उसी पर डिस्कस करने वाले हैं, कहाँ पे कितनी फ़ीस लगती है, सारी बातें बता देंगे, बिल्कुल आप लोग टेंशन मत लीजिए। तो डियर स्टूडेंट्स, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो ज़रूर ज़रूर वीडियो को लाइक करिए और कमेंट सेक्शन में जाकर के अपना प्यार जरूर ज़रूर दिखाइए और अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिए, बड़ा ही अच्छा लगता है। तो ठीक है बच्चों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए शानदार रहिए और पढ़ते रहिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए।